इस समय हम बिहार के अररिया जिले के औराही हिंगना गाउं में माजूद है साहित समाज का दरपन ही नहीं वरन सचे तक भी है कुछ ऐसे साहितकार हमारे देश में पैदा हुए जिन्होंने समाज को न सिर्फ आईना दिखाया बल्कि सचेत भी किया है सोतंतरता सिनानी उपन्यासकार लेखक और रिपोर्टर फनेश्वनाध रेणू ऐसे हिसा इतिकार थे इस समय हम बिहार के अररिया जिले के औराही हिंगना गाउं में माजूद है जो रेणू का गाउं है रेणू आज होते तो उम्रे की 99 वर्ष पूरा कर सौवे वर्ष में प्रवेश कर रहे होते मैला आचल परती परी कथाज जैसे अमर उपन्यासो और मारे गए गुलफाम जिस पर गीतकार शैलेंद्र ने बासु भटाचारे की निर्देशन में फिल्म तीसरी कसम बनाई ऐसे अने कहानियों के शिल्पी रेणू का दुखद और आसामाईक निधन 11 अप्रैल 1977 को हो गया था उन्हें हिंदी का दूसरा प्रेमचंद और उनके मैला आचल को प्रेमचंद की गौदान के अस्तर पर कहा जाता है ये नो ग्रामीन जन जीवन सरोकार से जुरे सहतिकार कथाकार ही नहीं थे बलके समाजिक और राजनेतिक जीवन में उनका सक्रियस तक्षेप रहा था उन्होंने भारत के स्वाधीनता संग्राम के साथ ही नेपाल में राजिशाहिक के विरुध और लोकतंत्र कायम करने के लिए चले आंदोलन में भी सक्रेता से भाग लिया था भारते स्वाधीनता संग्राम में वो जील भी कह थे रेणो की तमाम रिचनाय चोकि पूर्णय जिले के ग्रामीन जीवन और खास तौर से मैला संस्कृति से जुरी थी हिंदी के कुछ आलोचकों ने उन्हें आंचलिक सहितकार के रूप में उनके वेक्टित और क्रितित को समित करने की कोशीश भी की थी लेकिन उनके आंचलिकता में राष्ट्रे परिदिश्य को देखा और समझा जा सकता है फिल्हाल तो हम यह जाना चाहते हैं कि रेणू के शेत्र में तब यानि जब रेणू राजनीत में सक्लिय थे और अब में कितना बदलाव आया है हम पहुँच गए हैं फोनेशर नाथ रेणू के घर पर वैसे तो इस गाओं का नाम औरा ही हिंगना है लेकिन लोग इसे रेणू ग्राम कहते हैं यहां कुछ लोग मौजूद हैं आए हम उनसे जानते उनसे बातचीत करते हैं और जाने की कोशिश करते हैं कि तब से अब में फनेशर नाथ रेणू के समय में जो राजनेती परिदिश्र थे और अब में कितने बदलाव आए हैं हमारे साथ हैं फनेशर नाथ रेणू जी के बरे बेटे पद्म पराग वेणू जी पुर्विधायक भी हैं हम इनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं कि क्या है यहां का माहल किस तरह से बदलाव आए हैं फनेशर नाथ रेणू के समय से अब तक में कितने बदलाव आए हैं पिता जी यानि रेणू जी जो थे सिर्फ साहित कार ही नहीं उपन्यास कार ही नहीं थे बलकि पत्रकार भी थे तो उनके समय में किस तरह से बदलाव आए थे उन्होंने कुछ काम किया था अपने गाउं के लिए देखिए रेणू साहित को पढ़ने के बाद ऐसा लगा मुझे ऐसा लगता है मुझे ये अगर घमंतू पत्रकार नहीं होते तो इतने अच्छे इतने बड़े लेखक नहीं होते ही आजकल के साहित कार वो बुरा नहीं मानेंगे जो मैं बोल रहा हूँ आजकल जो है वो एसी में बेठके गाउं का चितरन कर देता है लेकिन रेणू जी एसी में नहीं बेठे धूप में जले पके लोगों के बीच गए लोगों से पूछताच किये लोगों का अनुभव को बटोरे उसी को उन्होंने लिखा है सोथनतोरितन से नानी भी रह चुके हैं वो राजनीत में सक्रिय भी थे तो अब के राजनीत में कितना बदलाः कुर्ण तब से लेकर अभी तक में देखे तो कितना बदलाः क्तुए देखिए दणतों कि पांधा क Πाझण का।फान मुल求 है रय्णितो सब्सक्राइस जिए सबस्क्राइमिक्वाहि woods बाझे मिल diffyू पुल्षक्वाहि राजिनिती जी जाती पाती के हू갈 थे्ट कि यह मानाव जाती का संस्कार होता है जिस जाती का जुल रहेगा उसके तरव उसका धियान जरू जागा चाहे कि इतना ही खराब हो शिर्फ मंदल जाती को छोड़के हैं वो यह बता देते हैं कि अगर गैर जात में अगर कोई लड़का क्रिमिनल निकर रहा है तो उसका जात उसको पीट ठोकता है इस जाती में अगर कोई साहसपुर्ण कुछ काम करना चाहता है तो कहगा कि डखेत हो गया है तो जाती करन के जाती वादी के चलते पाठी के अंदर में घुटन महसूस करते हुए उन्होंने पाठी की सदस्ता छोड़ दी और पाठी का काम छोड़ द करेज देखा जा रहा है जब कोई नया खिलाडी मैदान में आता है तो उसके परती लोगों का क्रेज रहता है जैसे हजराबाद की टीम आई थी फ़ार उसी खेलने के लिए आज से पंटीस साल पहले हम लोग सायकील से गए थे देखने के लिए कि हजराबाद बना खेलता क है उनके पिता जिलाल उपिसाद यादर की 15 साल तक यहां पर सरकार रही है तो उन्हीं के वंस के हैं उन्हीं के परिवार से हैं तो कोई नई बात तो है नहीं नई बात नहीं है लेकिन जुआ तुर्क में है भी देखने का सुनने का कि क्या बुलते हैं यह क्या कर रहे हैं प्रवेश करने वाले अगर वो जंदा होते, तो निन मीज पूरा करके सुवेश साल में प्रवेश करते है इस अफसर पर उनका शतावधी समारोध या हो आयोजन होने की बात हो रही है पिछले कई महीनों से और शतावधी पर काम सुरूव हो काम प्रारम भी किया गया यहां गाउं में, इस्कूल में, दो दिन तक लगातार चलता रहा काम, तिसरे दिन करोना डेवी का परकुप हुआ और अस्थागीत कर दिया गया है इस घर में पैदाली है, यहां पले, बड़े भी, और जितनी सारे रचनाओं का जो रचना रचे, तो यहां से शुरू किये हूँ अब तक आप विधायक भी रह चुके हैं, आप तक आपने इस घर को फूस का रखा हुआ है बड़े बड़े लोगों का आना जाना होता है, तो उसी में से कुछ लोगों ने कहा था कि इसको ऐसे रहने दीजिये गा और यह बड़ी यादगार चीज है कि रेनु जी इतने बड़े माहन साहितकार हुए, लेकिन वही अधना फुस का घर तो पिटा जी का मानना यह था कि हम पक्का बना सकते हैं, लेकिन गाउन में पक्का बने था बना गाउन में तो को पकका गर हो जाए तो हम भी बना लेंगा अब हम रहेंगे पका के घर में गाउवला रहेगा फूस का घर में तो उसके मन में तो होगा वो ठेस दादा जी हमारे जमिनदार आदमी थे साड़े तेरो सो एकर जमिनदा अजिए नटीका जी है ऑठी मेरि दूसरी इमा जिस से हम लोग है और किया है तो शें प्रकाशन Zeus प्ता जी फिर प्लिटा जी स्री इंदरे गानधी जी इस घर में पैदा हुए थे हाँ इसी घर में पैदा हुए थे यह वही घर है जिसमें इतने बड़े शाहित्तिकार फनेश्वर नाथ रियों ने जन्म लिया हम उस घर को भी देखना चाहते हैं जिस घर में और भी यहां पे कई फूस के घर हैं जहां पे वो अपने रचना को रूप दिया कर दे यहीं पर बैट के लिखते थे बैट के भी लिखते थे टेबूल पर नहीं लिखते थे पेट के बल पंचलाइट जला कर लिखा कर दे थे इसलिए उन्होंने अपनी एक कहानी का नाम भी पंचलाइट जलाइट पे बहुत सारे नाटक भी लोग किया करते है इस पंचलाइट को भी नाटे रुपान्तर किया गया है बड़े बड़े मंचों पे जो रंगमंच के कलाकार इस पर नाटक करते हैं यह और भी और बहुत सारी कहानी आोगया है बहुत सारे उपन्याद international किया एकिया गया है तो सबीन घी 69 00 जिनको कि रेणु के सतावधी वर्ष में जो आयोजन होना है उसमें उनको बुलानी की बाते हो रही है वो तो अपना साहमती देभी दिये ते सुरेश सरमाजी को और फिर यहां करना के चलते गड़ बड़ा गया हूँ सब